Hello dear students, today a very long or later time we are going to start the second part of the poem A Thing of Beauty. जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था इसका फर्स्ट पार्ट, इस पूरी कविता में जॉन कीट्स ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से नेचर की खूबसूरती को बताया है। उन्होंने इतना अच्छे से बताया है कि कभी-कभी तो एक बहुत अच्छे स्वभाव का व्यक्ति भी, निर्मल स्वभाव का व्यक्ति भी गलत स्वभाव में चला जाता है, गलत रास्तों पे चला जाता है, because he is totally unable to understand the beauty of nature's value. That's why he takes the wrong way. Today we will study और recite the poem A Thing of Beauty and the second part of this poem. Second part जो है इसका, उसमें हम सबसे पहले ये पढ़ेंगे, जिसे हमने पहले ड्रॉप कर दिया है, आपको ध्यान से समझना है। Yes, in spite of all, some shape of beauty moves away the pall from our dark spirits, such the sun, the moon, trees old and young, sprouting a shady boon for simple sheep. हाँ, इन सब के बावजूद सुंदरता का एक प्रकार, सुंदरता का एक आकार हमारे आवरण को हटा देता है। मूव्स अवे, दूर कर देना। Moves away is a synonym of removes, दूर कर देता है। द पॉल, आवरण को दूर कर देता है। फ्रॉम आवर डार्क स्पिरिट्स, हमारा, हमारे ऊपर जो काला आवरण आ गया है, हमारे अंदर जो कलुषित बातें आ गई हैं, बैड थिंग्स आ गई हैं, बैड नेचर आ गया है, उस टेम्परामेंट को दूर कर देता है, उन इल थॉट्स को दूर कर देता है, उन इल थिंग्स को दूर कर देता है जो हमारे अंदर आ चुकी हैं। कौन कर देता है? सुंदरता का प्रकार। सुंदरता का प्रा-, प्रकार मीन्स सुंदरता, नेचर ऑफ ब्यूटी। जैसे कि अब सूरज, अब मैं कुछ उदाहरण आपके सामने बताऊंगा कि जैसे such the sun, the moon, trees old, सूरज हुआ, सूरज उगता है, भोर होती है और सब जाग जाते हैं। We at the time we feel energetic our self, हम अपने आप को बहुत एनर्जेटिक फील करते हैं। चंद्रमा की रोशनी में हम भी एक कॉन्फिडेंस को फील करते हैं, क्योंकि चंद्रमा भी अपना एक महत्व रखता है। समुद्र में जो ज्वार भाटा आता है उसका रीजन भी चंद्रमा होता है। ट्रीज ओल्ड, छोटे पेड़, बड़े पेड़, वृद्ध पेड़ जिनकी उम्र ज़्यादा हो गई है, या जो पौधे हैं सैपलिंग्स के रूप में, सब पेड़ छोटे से लेकर बड़े पेड़ तक का जो आकार है वो सब खूबसूरती को दर्शाता है, नेचर की खूबसूरती को बताता है। स्प्राउटिंग, ग्रोइंग यानी बढ़ाता है, प्रदान करता है, बिखेरता है अ शेडी बून। शेडी बून एक्चुअल में बून का मतलब वरदान होता है, लेकिन यहाँ पर बून का मतलब है ब्लेसिंग, आशीर्वाद। वो छाया के रूप में एक आशीर्वाद देता है सिंपल शिप, सामान्य सी भेड़ों के लिए, जिन भेड़ों को वो शेफर्ड चरा रहा है। कवि खुद हैं जो यहाँ पर ये सोच रहे हैं, जिस तरह से मैंने आपको इससे फर्स्ट पार्ट में पूरी कहानी बताई थी, जिस तरह से ये पूरी कहानी थी, तो उसी कहानी के दौरान ये सारी बातें हैं, आपको बहुत ध्यान से समझना है। एक बार मैं ब्रीफली फिर बता देता हूँ इस स्टेंजा के बारे में कि इन सब के बावजूद हमारे अंदर का जो काला आवरण है, हमारे अंदर जो इल थॉट्स हैं, इल थिंग्स हैं हमारे मन में, हमारे दिलो दिमाग में, उन सारी चीज़ों को कंप्लीटली रिमूव कर देता है नेचर की खूबसूरती। नेचर की खूबसूरती वो मैजिक है जो हमारे अंदर से हर गंदगी को रिमूव कर देती है, कोलैप्स कर देती है, नष्ट कर देती है गंदगी को, ताकि हमारे अंदर पॉजिटिविटी का संचार हो। और उसमें कौन-कौन सी चीजें आती हैं? सूरज है, चंद्रमा है, छोटे बड़े पेड़ पौधे हैं, और वो इस तरह से छाया प्रदान करते हैं उन सामान्य से जानवरों के लिए, स्पेशली यहाँ भेड़ के लिए आया है, उनके लिए वो प्रदान करते हैं, छाया प्रदान करते हैं। तो ये भी एक वरदान है, ये भी एक अच्छी बात है नेचर की खूबसूरती के लिए। इसी क्रम में जब हम आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे, and such are daffodils with the green world they live in and clear rills that for themselves a cooling covert make against the hot season the mid forest break rich with a sprinkling of fair musk rose blooms. और इसी प्रकार से डैफोडिल्स है, जैसा कि आप पिक्चर में, इस इमेज में ये देख पा रहे हैं, इस स्टेंजा में बहुत खूबसूरती से इमेजरी का प्रयोग किया है जॉन कीट्स ने, बहुत अच्छे से बताया। देखिए येलोइश कलर का ये फूल होता है डैफोडिल, जिसे हिंदी में नरगिस का फूल भी कहते हैं। इस प्रकार से डैफोडिल्स, ये खूबसूरत चीजें हैं। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आएगा कि mention the things which show energeticness and positivity in our minds. ऐसी चीजें जो हमारे नेचर में, हमारे स्वभाव में परिवर्तन लाती हैं पॉजिटिवली, वो कौन-कौन सी हैं? उसमें सूरज है, चंद्रमा है, हरे पेड़ पौधे हैं, उसी क्रम में नरगिस के फूल हैं, और वो with the green world. Green world क्या है यहाँ पर? फॉरेस्ट। वो इस जंगल में है जहाँ वो रहते हैं, और स्वच्छ, क्लियर यानी कैंडिड, स्पष्ट, रिल्स यानी झरने, स्मॉल स्ट्रीम्स, छोटे-छोटे झरने, छोटी-छोटी धाराएँ, दैट फॉर जो अपने आप में शीतलता प्रदान करने वाली, कूलिंग, शीतलता प्रदान करने वाली कोवर्ट आश्रय स्थल बन जाती हैं। आश्रय स्थल किसका? झाड़ियों का, झुरमुट का, वहाँ आसपास पानी है और वो एक आश्रय स्थल बन जाती है इस गर्म सीजन में, गर्म मौसम में, बीच के जंगल की झाड़ियों के बीच में, द मिड फॉरेस्ट जंगल के बीच में, ब्रेक जहाँ पर झाड़ियाँ उपस्थित है वहाँ पर एक आश्रय स्थल बन जाती हैं। जैसे कि आप जानते हो पुराने टाइम में लोग जब दूर जाया करते थे तो ग्रुप में जाया करते थे, और जब उन्हें प्यास लगती थी तो जो पास में जलधाराएँ बहती थी वहाँ से पानी पीकर वो अपनी थ्रस्ट को, अपनी प्यास को वहाँ पर क्वेंच करते थे, बुझाते थे, और वहीं पर पेड़ पौधों की छांव में बैठकर विश्राम करते थे, फिर आगे की ओर वो गमन करते थे। इस प्रकार से पुराने टाइम में ट्रेवलर्स आया करते थे और जाया करते थे। Rich with sprinkling of fair musk rose blooms, और जंगल के बीच में, जंगल के बीच में उन झाड़ियों में जो कि धन धान्य से परिपूर्ण है, वो शान शौकत से परिपूर्ण, रिच बहुत अच्छी हैं, श्रेष्ठ दिखती हैं, बिखेरते हुए उसमें फेयर खूबसूरत मस्क रोज कस्तूरी गुलाब ब्लूम्स खिलते हैं उन झाड़ियों में। जैसे कि आप अच्छे से जानते हैं कि गुलाब का फूल एक ऐसी झाड़ी में उगता है, कांटेदार, एक तरीके से कांटेदार प्लांट होता है, उसमें ये खिलता है। तो इतनी जंगल में, पूरे इस जंगल में जहाँ वीराना है, सुनसान है, वहाँ भी खूबसूरती बिखेरती है नेचर की ये खूबसूरती, और नेचर की खूबसूरती का प्रतीक यहाँ पर है कस्तूरी गुलाब जो अपनी खुशबू बिखेरता है। यहाँ पर कूलिंग कोवर्ट, यहाँ पर बहुत ही खूबसूरती से अगर हम ध्यान दें, यहाँ पर इस चीज का बहुत ध्यान से समझना, कूलिंग कोवर्ट, यहाँ पर एलिट्रेशन का यूज किया गया है। In this beautiful stanza the poet John Keats uses alliteration, जिसे अनुपा-, अनुप्रास अलंकार हिंदी में कहते हैं, ब्यूटीफुली एज पोएटिक डिवाइस। ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। इसके हम लास्ट स्टेंजा की ओर चलते हैं, बहुत ध्यान से समझना अच्छे से। And such too is the grandeur of the dooms we have imagined for the mighty dead, or lovely tales that we have heard or read, uh, an endless fountain of immortal drink pouring unto us from the heavens brink. Um, for your kind information बच्चों, जो हर्ड लिखा हुआ है दैट इज थर्ड फॉर्म, और वो रेड है R E A D, that is not the first form, that is the third form of read, that's why we have to say here read. तो इस प्रकार का ये गौरव, डूम्स, विनाश, विनाश का समय भी ध्यान से गौर करना, too is the grandeur of the dooms. जब विनाश होता है वो हमारे लिए बहुत डिस्ट्रक्टिव होता है, लेकिन वो डिस्ट्रक्टिव होना भी हमारे लिए जरूरी है, तभी तो हम किसी चीज को रिनोवेट कर पाते हैं, जो नवीनीकरण कर पाते हैं। रिनोवेट मीन्स किसी चीज को नया बनाना। आप समझिएगा, कहते हैं ना कि निंदक नीरे राखी आँगन कुटी छिपाई, यानी आपको कोई बुराई करता है, आपकी कोई निंदा करता है, तो वहाँ पर आपको अपनी कमियों को दूर करने का मौका मिलता है, ताकि आप भविष्य में आपके करियर में अपने आप को और अच्छे से डेवलप कर सके। तो यहाँ पर कवि ने, जॉन कीट्स ने बहुत खूबसूरती से बताया है कि ये भी, ये, ये गौरव है, विनाश के ऊपर एक गौरव है खूबसूरती का, नेचर्स ब्यूटी का। मैं कहता हूं सारी दुनिया तबाह हो जाती है, बावजूद इसके नेचर की खूबसूरती वो चीज़ है जो जल्दी से फैल कर बढ़ जाती है और उस विनाश को भी ख़त्म कर देती है। लोग उस गलत चीज़ों के बारे में भी सोचना भूल जाते हैं नेचर की खूबसूरती के साथ। हम कल्पना कर चुके हैं उन शक्तिशाली मृत लोगों के बारे में, उन वॉरियर्स के बारे में, वॉरियर्स यानी योद्धा जिन्होंने सेक्रीफाइस किया, अपनी जान दे दी अपने देश के ऑनर को बचाने के लिए। तो ये जो सेक्रीफाइस है उन लोगों का माइटी डेड, लाइक हम बात करेंगे उन महापुरुषों की जिन्होंने हमारे देश के लिए अपने आप को कुर्बान कर दिया। भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, महात्मा गांधी, मैं बात करूंगा अब्दुल कलाम जी, ये वो श्रेष्ठ लोग थे जिन्होंने पूरे जीवन बहुत मेहनत की और हमारे देश के आंदोलनों में और इनमें बहुत अच्छी भूमिका निभाई और देश के डेवलपमेंट में भी आप सभी का बहुत अच्छा योगदान था। तो आपने बचपन में अपने दादा दादी से, नाना नानी से कहानियों को सुना होगा। तो माइटी डेड यहाँ पर वो लोग हैं, वो शक्तिशाली लोग हैं जिनकी कहानी सुनने के बाद हमारे मन में ऑप्टिक, ऑप्टिमिस्टिकनेस आती है, पॉजिटिविटी आती है। हाँ, ध्यान से एक बार और मैं बता देता हूं कि हम कल्पना कर चुके हैं उन सारे, हम इमेजिन कर चुके हैं उन शक्तिशाली लोगों के बारे में, उनके उस विनाश के बारे में भी, उन दुखदायी स्थितियों के बारे में भी, लेकिन हमें आज गौरव होता है ऐसे लोगों पर जिन्होंने हमारे देश के लिए जान दी, सेक्रीफाइस किया। उन सभी कहानियों में जिन कहानियों को आपने या तो पढ़ा है या सुना है। An endless fountain of immortal drink pouring unto us from the heaven's brink, कभी ना खत्म होने वाला झरना, फाउंटेन यानी झरना, ऑफ इमोर्टल, इमोर्टल यानी जो अमर होता है, जिसे कभी कोई नष्ट नहीं कर सकता। सिनोनिम के रूप में आप यहाँ लिख सकते हो एवरलास्टिंग, कभी ना खत्म होने वाला कोई भी चीज। ड्रिंक, हाँ अब ये ड्रिंक यहाँ पर वो पीने वाला जो लिक्विड है, एक्चुअल में इमोर्टल ड्रिंक को आप यहाँ नेक्टर भी कह सकते हैं, लेकिन एक्चुअल में इमोर्टल ड्रिंक का मतलब यहाँ पर है नेचर की खूबसूरती। अनंत रूप से कभी ना खत्म होने वाला फव्वारा चल रहा है, झरना बह रहा है नेचर की खूबसूरती में, उसके आगोश में, उसकी गोद में वो झरना बह रहा है और खूबसूरती, एक ऐसी खूबसूरती दिख रही है जो कभी खत्म नहीं हो सकती। पौरिंग, और उस खूबसूरती से ऐसी चीज हमारे ऊपर उड़ेली जा रही है और वो खूबसूरती नेचर की खूबसूरती उड़ेली जा रही है किस रूप में, कहाँ से, स्वर्ग के किनारे से उड़ेली जा रही है। यानी वो ओस की ड्यू ड्रॉप्स नहीं, ओस की बूंदें ही हैं। हम जब बैठते हैं पेड़ की छांव में और ऊपर ओस जमा हो जाती है तो उसकी बूंदें जब गिरती हैं तो हमारे, हमारे पूरे शरीर को एकदम शीतल कर देती हैं, कूल टेम्परामेंट हमारा कर देती हैं। हम कितने भी नर्वस हों, हम उस समय बहुत ही पॉजिटिविटी में आ जाते हैं।
बहुत खूबसूरती से जॉन कीट्स यहाँ बताना चाहते हैं, नेचर वो जगह है जहाँ पर आपको ऐसी फीलिंग आती है कि आप नेचर में नहीं बल्कि स्वर्ग में बैठे हो और ऊपर से कोई अमृत रूपी जलधारा बह रही है जो आपके मन को, शरीर को तेजस्वी बना रही है, बहुत ओजस्वी बना रही है। और ये अच्छी फीलिंग हमारे अंदर तभी आती है जब हम नेचर की खूबसूरती को प्यार करते हैं, नेचर की खूबसूरती को समझते हैं। उसी के बाद हमारे अंदर से जो भी अंधकार है वो प्रकाश में बदल जाता है, रोशनी में बदल जाता है। इसलिए हमें उगते सूरज को हमेशा वॉच करना चाहिए पॉजिटिविटी के साथ और हमें हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए। जिस तरह से जॉन कीट्स ने इस कविता को देकर, लिखकर और हमें स्प्रेड किया है अपने ज्ञान को, तो वो इस पोइम के जरिए यही मैसेज देना चाहते हैं कि in the whole world nature's beauty is the vital power where you find yourself very confident, positive and realistic. तो अब हम इसमें देखते हैं पोइटिक डिवाइस के रूप में यहाँ पर इमेजिनरी का बहुत खूबसूरती से यूज हुआ है, अच्छे से इसमें यूज किया है, आपको अच्छे से समझना है। इसका फर्स्ट पार्ट मैंने आपको पहले समझा दिया है और प्रयास कीजिएगा बच्चों मेरे वीडियो को शेयर करने का, बिल्कुल लाइक भी करना है, शेयर भी करना है और कमेंट सेक्शन में जाकर आपको जैसा लगता है, फिर भी अगर कोई भी क्वेश्चन अगर आपको रेज करना है, आपको लगता है you want to ask any questions answer, you will give me the question into the comment section. अब वहाँ जाके कमेंट सेक्शन में जाकर आप मुझे क्वेश्चन रेज कर सकते हैं। जैसे मुझे टाइम मिलेगा मैं उस आंसर को वहाँ डेवलप करूँगा, उसको मैं जरूर आपको सेंड कर दूँगा जैसे आप उससे पूछेंगे। और बिल्कुल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का आपको बटन बिल्कुल पुश करना है, सब्सक्राइब करना है, जितना स्प्रेड कर सकते हैं आप कीजिए। मैं थोड़ा डिले हो गया बिकॉज ऑफ एक्सीडेंट, मुझे 15 डेज समथिंग हो गए, मैं वीडियो नहीं बना पाया, बट टुडे और अब से मैं बिल्कुल रेगुलर हूँ और लगभग हर एक दो दिन या तीन दिन बाद आपको एक नया वीडियो मेरा मिलेगा। इसके बाद लास्ट पॉइंट जब नंबर 6 की है on Jennifer's tigers, I will recite this, uh, 1 और 2 डेज लेटर, मैं आपको उसको, उसका नया वीडियो आपको डेफिनेटली मिलेगा। और मैं ये भी चाहूँगा कि आप लोग इस चीज़ को बहुत स्प्रेड करें, शेयर करें, लाइक करें, ताकि मैं अपनी नॉलेज को जितना मैं दे सकता हूँ मेरे अच्छे स्टूडेंट्स को, नीडी स्टूडेंट्स को, मेरे वर्केहोलिक स्टूडेंट्स को, वो मैं ज़रूर दूँगा। जितना मैं बना सकता हूँ वीडियोस ज़रूर बनाऊँगा। और आफ्टर पोएट्री सेक्शन मैं आपके इलेवंथ में, अ, ट्वेल्थ में जो चार टॉपिक्स हैं, फ्रेजल वर्ब है, सिंथेसिस है, क्लॉजेज हैं और प्रीपोजिशंस हैं, मैं इनके ऊपर भी बहुत सारे वीडियोस लेके आ रहा हूं। आप मुझे बस संबल देते रहिए, डेफिनेटली मैं आपके साथ हूं, बस आपका साथ मुझे चाहिए ताकि मैं आगे बढ़ता रहूं। Have a nice day. Okay, bye bye, all the best my dear students, all the best.